दोस्तों मा बनने का सपना हर महिला देखती हैं, फिर वो चाहे गरीब हो या आमीर, इस सुप का आनंद हर कोई उठाना पसंद करता है, हाला कि कुछ निजी कारणों की वजह से हर कोई 9 महीने पेट में बच्चा नहीं पाल सकता है, ऐसे में सरोगेसी यानी किराय की कोप काम माती हैं, इस प्रक्रिया के अंदर मा और पिता के अंडानू और शुकरानू को एक टेस्ट ट्यूब में मिला कर फर्टिलाइच किया जाता है, और फिर किराय की कोप देने वाली एक महिला के गरभाशे में ट्रांसफर कर दिया जाता है, इस तरह बच्चे का DNA माता पिता का बस 9 महीने उसकी परवरिश एक दूसरी महिला की कोक में होती है जिसे इस काम के पैसे मिलते हैं. इस दौरान किराय की कोक देने वाली महिला और पेरेंट्स के बीच एक कॉंट्रेक्ट भी साइन होता है. महिला के खाने पीने और मेडिकल का खर्चा भी पेरेंट्स उठाते है बॉलीवुड में सरोगेसी बहुत फेमस है. हाल ही में शिल्पा शेटी इसी प्रक्रिया का सहारा लेकर दूसरी बार मा बनी है. शिल्पा शेटी और उनके पती राज कुंडरा हाल ही में सरोगेसी के माध्यम से प्यारी बच्ची समीशा शेटी के माता पिता बने है. शिल् का पहला बच्चा 7 साल का बेटा वियान है. शाहरुक खान और उनकी बीवी गौरी के तीन बच्चे आरियन सुहाना और अबराहम है. इन में उनका सबसे छोटा बेटा अबराहम सरोगेसी की सहयता से ही हुआ था. 27 मई 2013 को जन्मा अबराहम अपने मम्मी पापा का फेवरेट ह आमिर खान और उनकी दूसरी पत्नी किरन राओ का बेटा आजाद भी सरोगेसी से हुआ था. हालाकि आमिर की पहली बीवी रीना दत्ता के दोनों बच्चे जुनेद और इरा खान सामान्य तरीके से ही हुए थे. सनी लियोन और उनके पती डैनियल 2017 में दो जुरवा पता था. ये दोनों ही सरोगेसी से हुए थे. बता दे की इसके पहले दोनों ने निशा नाम की एक लड़की भी गोद ली थी. सरोगेसी की बदौलत ही करन जोहर बिनाशादी के दो जुरवा बच्चों के लीगल सिंगल पिरेंट बन सके. करन के बच्चों रुभी और बिनाशादी मा बन गई. एकता के बेटे रवी का जन्व 27 जन्वरी 2019 को सरोगेसी से ही हुआ था. सल्मान खान के भाई सोहेल खान और उनकी पत्नी सीमा ने अपने छोटे बेटे को जन्व सरोगेसी से ही दिया था. इनके छोटे बेटे का नाम योहान है जबकि बड़े बे